दुर्गापूजा उत्सव के अंतिम दिन यानि दश्षरा पर मातक के विदाई से पहले सिंदूर खेला की रस्म निभाई जाती है। बंगाले हिंदू महिलाएं इस रश्म को निभाती हैं सिंदूर खेला यानी सिंदूर का खेल या सिंदूर से खेले जाने वाली हूली बंगाल से लेकर काशे तक मनाये जाती है ये रश्म दुर्गापूजा पंडालों में भी ये रश्म निभाई जाती है इसे सोभागी का प्रतीक भी माना जाता है, इसके अलावा मानिता ये भी है कि सिंदूर खेला से पती की आयू भी बढ़ती है कशे के विद्वान और जूतिसा चार्यों के मताबिक बंगाली समाज से लोग मातक के विदाई से पहले वो सभी दश में निभाती हैं, जो बेटी के विदाई के वक्त माईके में निभाया जाता है इसी के तरह बंगाली महिलाईं देवी को सिंदूर चढ़ाती है उसके बाद दही, पेड़ा और जल अरपन करती है माता को चढ़ाया गया यही सिंदूर महिलाईं खुद लगाती है फिर इसे सिंदूर को महिलाईग एक दूसरे को लगाती है और सिंदूर की खोली खेलती है आज भे पट्ना में बंगाली अकाड़े की महिलाईग एक साथ आई हैं और सभी लोग मिलकर मातल के विदाई के इस रश्म को निभा रही है यह तमाम तस्वीरे बंगाली अखाडे की है जहाँ पर सारी बंगाली महिलाईं एक दूसरे को सिंदूर लगाती नजरा रही है यू कहें कि सिंदूर की खोली खेलती नजरा रही है इस मौके पर माता के सामने पेडा और दही अरपन भी की है और यह तस्वीर बेहदी जादा खुबसूरत है जो हम आपको बंगाली अखाड़े की दिखा रहे हैं जहां पर ये सारी महिलाई एक दूसरे को सिंदूर लगाती नजरा रही हैं बताते चले आपको दर्शरा के दिन मनायी जाती ये रस्म काशे के पूजम पंडालों में ये रस्म बेहत धोमधाम से मनाया जाता है 14 अक्टूबर को दर्शरा के दिन सिंदूर खेला का रंग पूजा पंडालों में देखने को मिलेगा धार्मिक मानिताओं की अनुसार सिंदूर खेला से देवी भक्तों के सभी मनो कामना को पूरी कर देती है वैसे तो सिंदूर खेला का रस्म साड़ी चार सो साल पुराना रहा है बताते चले आपको जानकारी की मताबिक सिंदूर खेला की इस रश्म की परंपरा साढ़े चार सो साल सी अधिक पुरानी है बंगाल से इसकी शुरुवात हुई थी और अब काशी समेत देश के अलग-अलग जगहों पर इसकी खासी रंगत देखने को मिलती है आज भी पटना की तमाम महिलाएं जो भी बंगाली महिलाएं है वो इस रश्म को निभाती नजरा रही है ये तमाम जो खुबसूरत तस्वीरे हैं आप इस तस्वीर को देखिए जो देखने में बेहदी जादा खुबसूरत लग रहा है और ये तमाम महिलाएं अपने अपने घर से निकल कर इस पंडाल के पास बंगाली अखाडे में सिंदूर खेला के दस्व को मना रही है क्या आप अब भी माता-पिता बनने का इंतजार कर रहे हैं? Oasis Fertility ने लगभग 90,000 जोडों की जीवन में खुशिया भरती हैं आज ही 8929-755-101 पर कॉल करें Oasis Fertility के कम लागत वाले IPF उप्चार की साहता से अपना सपना पूरा करें और सभी को खुशखवरी दें ये लो मुह मिठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पुर्णिया वापस जाएंगे जॉब छोड़ दिया है, मतला ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या, और माबाबुजी क्या बोलेंगे इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाए अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया अरे लोन अप्रूव हो गया, वो तो ठीक है, लेकिन पुर्णिया में हम रहेंगे कहाँ अपना घर भी तो नहीं है वहाँ इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हो अपने पुर्णिया में घर ले लिया है पुर्णिया के e-homes panorama में पुर्णिया में panorama group लेकर आये हैं e-homes panorama, बड़ा घर, आलिशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के सग अड़े अड़े, आप क्यों मुमीठा करवा रही हो क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे है घर वापसी की खुशी पुर्णिया में e-homes panorama के संग e-homes panorama, luxurious, lifestyle redefined